आज के हमारे एपिसोड की स्टार्टिंग वहीं से होती है जहां से हमारा पिछला एपिसोड खत्म हुआ था। सनवू ने दरवाजे के पास जो लीवर होता है उसे नीचे की तरफ कर दिया होता है, जिसकी वजह से सनवू के सामने जो दरवाजा होता है वो खुल गया होता है। और साथ ही साथ सनवू के शरीर पे जो कीड़े होते हैं, सनवू अपनी एनर्जी का यूज करके उन सभी को खत्म कर देता है। फिर आगे वो सभी लोगों से कहता है हमारे आगे जाने का दरवाजा खुल चुका है तो हमें नेक्स्ट ट्रायल के लिए जाना चाहिए। सुन के सभी लोग कहते हैं ठीक है क्लैन लीडर। फिर आगे वो सभी लोग नेक्स्ट ट्रायल के लिए जाने लगते हैं और वहीं पे रिन जाते हुए उस ओल्ड मैन को देखते हुए सोच रही होती है, इस ओल्ड मैन को देखो, जब हम यहाँ पहली पहली बार आए थे तो मार्लुक इसे अपने कंधे पे उठा के चला करता था, लेकिन अभी देखो हम काफी लंबे समय से चलते आ रहे हैं, लेकिन इस ओल्ड मैन के अंदर बिल्कुल भी थकान का एक कतरा भी महसूस नहीं हो रहा है मुझे। और ये सारी चीजें तब से हुई है जब से लीडर ने अपनी art of the energy transformation technique का यूज किया है इस ओल्ड मैन के ऊपर। क्या ऐसा हो सकता है कि लीडर उस बच्चे के ऊपर भी? नहीं नहीं, मैं इतनी जल्दी उस बच्चे को कोई भी उम्मीद नहीं देना चाहती हूँ, क्योंकि अगर मैंने उस बच्चे को कोई भी उम्मीद दी और वैसा नहीं हुआ तो ये काफी ज्यादा बुरा होगा उसके लिए। अभी हमें इस बच्चे के बारे में ज्यादा बताया नहीं गया कि रिन किस बच्चे की बात कर रही है, लेकिन आगे धीरे धीरे करके स्टोरी में जल्दी ही उसके बारे में पता चल जाएगा हमें। आगे वो सभी लोग ऐसे चलते चलते थर्ड ट्रायल के पास पहुंच जाते हैं, लेकिन वो जगह पूरी तरह से खाली होती है, वहाँ पे कुछ भी नहीं होता है। जिसे देख के मार्लुक कहता है क्लैन लीडर ये जगह तो पूरी तरह से खाली है, मार्लुक को ये जगह काफी ज्यादा अजीब लग रही है। सनवू कहता है मार्लुक तुम्हें ये जगह जैसे दिख रही है ये जगह वैसी बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इस जगह पे ऐसी काफी सारी चीजें हैं जो हम अभी अपनी आंखों से देख नहीं पा रहे हैं। क्यों मैंने सही कहा ना जुएगन, यहाँ पे एक फॉर्मेशन को बिछाया गया है जिसकी वजह से हम सारी चीजों को देख नहीं पा रहे हैं। अचानक से ये सुन के जुगेगन चौंक जाता है, वो परेशान होते हुए कहता है हाँ क्लैन लीडर आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, इस जगह को एक फॉर्मेशन से छुपाया गया है। यही कहकर वो अपने मन के अंदर सोचता कि ये किस तरह का खतरनाक इंसान है, इसने बस अपनी एक नजर में ही बता दिया कि इस जगह पे एक फॉर्मेशन को लगाया गया है, लेकिन इस इंसान को इसके बारे में कैसे पता है कि मुझे फॉर्मेशन के बारे में जानकारी है। पहले इसने मिस रिन से पॉइजन के बारे में पूछा, फिर इसने मुझसे फॉर्मेशन के बारे में पूछा, कहीं ऐसा तो नहीं कि ये हमारी पहचान के बारे में कुछ जानता हो। नहीं नहीं, भले ही हमारी पहचान के बारे में कुछ भी जानता हो, लेकिन यहाँ पे अपनी पहचान को रिवील करना ये खतरे से खाली नहीं होगा। अगर हमने यहाँ पे अपनी पहचान को रिवील कर दिया और इस बंदे ने हम पे अटैक करने की कोशिश की, हमारे साथ कुछ भी करने की कोशिश की, तो हम इसे बिल्कुल भी नहीं रोक पाएंगे, क्योंकि ये एक ट्रांसेंडेंट एक्सपर्ट है और साथ ही साथ ये लोगों को चुनने में भी काफी ज्यादा अच्छा है। ये यहाँ पे सिर्फ उन्हीं लोगों को लेके आया है जो यहाँ के ट्रायल को पास करवाने में इसकी मदद कर सकते हैं। मैं इस इंसान को कम नहीं समझ सकता हूँ। अभी हमारे लिए यही अच्छा होगा कि ये जैसा चाहता है मैं इसके हिसाब से वैसा ही करूँ। यही सोचकर जुगेगन सनवू से कहता है क्लैन लीडर मुझे लगता है कि ये एक ऐसा फॉर्मेशन है जो हमें किसी ऑब्जेक्ट को देखने से रोकती है। सनवू कहता है जुगेगन क्या तुम इसे सॉल्व कर सकते हो? ये सुनकर जुगेगन खामोश हो जाता है। वो कुछ समय तक ऐसे खामोश कर रहता है। फिर वो सनवू से कहता है मैं ये बात पक्का तो नहीं कह सकता हूँ कि मैं इस फॉर्मेशन को सॉल्व कर सकता हूँ कि नहीं, लेकिन मैं एक बार ट्राई करके जरूर देखना चाहूंगा। यही कहकर वो फॉर्मेशन को सॉल्व करने के लिए जाने लगता है और जाते हुए सोच रहा होता है ये जो फॉर्मेशन है वो कुछ नेचुरल ऑब्जेक्ट से बना है, मुझे यहाँ पे एकदम बारीकी से ध्यान देना होगा कि आखिरकार किस ऑब्जेक्ट से फॉर्मेशन बना है। यही सोचते हुए एक पत्थर के पास जाता है और उसे उठा के कहता है ये रहा पहला आइटम। फिर जुगेगन वहाँ पे लगे हुए एक फूल को उखाड़ता है और कहता है ये रहा दूसरा आइटम।
और ऐसे ही जुगेगन वहाँ पे काफी सारे नेचुरल ऑब्जेक्ट को ढूंढ रहा होता है जो उस फॉर्मेशन में काम आए हुए होते हैं और उन सारे को डिस्ट्रॉय कर रहा होता है। ये देख के सनू मुस्कुराते हुए सोच रहा होता है, मैं भी जुगे क्लैन की हेवनली ब्रेन की करंट स्किल को देख पा रहा हूँ। आगे सनू हमें जुगेगन के बारे में बताता है कि जुगेगन एक ऐसा बच्चा जो बिना किसी टैलेंट के साथ पैदा हुआ था, वो एक टैलेंटलेस बच्चा था। और वहीं पे उसके क्लैन के अंदर उसके जनरेशन के जो लोग थे वो सभी लोग फॉर्मेशन और स्ट्रेटेजी में काफी ज्यादा माहिर थे, जिसकी वजह से उसके क्लैन में जितने भी लोग थे सब उसे कचरा समझते थे और उसे एक बेवकूफ बुलाते थे। और जुगेगन उन सभी से बस टैलेंट में ही पीछे नहीं था, उसके अंदर बिल्कुल भी मोटिवेशन ही नहीं था। और जब सभी लोग उसे कचरा समझने लगे और उसे बेवकूफ बुलाने लगे तो उसने अपनी ट्रेनिंग को ही छोड़ दिया, उसने अपने ऊपर ही गिव अप कर दिया। भले ही जुगेगन जुगे क्लैन का सेकंड यंग मास्टर था, लेकिन उसके क्लैन के अंदर कोई भी उसकी रिस्पेक्ट नहीं करता था, उसकी इज्जत नहीं किया करता था। यहाँ तक कि उसका फादर भी उसे पसंद नहीं करता था, वो भी उससे नफरत करता था, क्योंकि जुगेगन एक रखेल से पैदा हुआ था। इसी चीज की वजह से जुगेगन अपना टैलेंट कभी भी नहीं दिखाता था। लोग जैसा उसे समझते थे वो ऐसा बिल्कुल भी नहीं था, बल्कि उसके अंदर तो काफी ज्यादा टैलेंट था, वो काफी ज्यादा समझदार था। लेकिन अपने फादर के ऐसे नफरत को देख के उसने अपने टैलेंट को छुपा लिया और एक टैलेंटलेस और आम सी जिंदगी जीने लगा। लेकिन एक दिन एक दूसरे सेक्ट ने उसके सेक्ट के ऊपर अटैक कर दिया और उसके सेक्ट के सभी लोगों को खत्म कर दिया और जुगेगन अकेला अपने सेक्ट का सर्वाइवर बचा, जिसकी वजह से उसे काफी ज्यादा गुस्सा आया अपने सेक्ट के खत्म होने की वजह से। तब जुगेगन ने अपने असली टैलेंट को दिखाया लोगों को। उसने अपने कमाल की स्ट्रेटेजी और फॉर्मेशन की मदद से अपने सामने वाले अपोनेंट सेक्ट को हरा दिया और उस बैटल के बाद से सभी लोग उसके काबिलियत को जान गए और उसके बाद उसे सभी लोग हेवनली ब्रेन के नाम से बुलाने लगे। मुझे कभी लगा नहीं था कि इसके जैसा कोई इंसान खुद चल के मेरे क्लैन के अंदर आएगा। तभी जुगेगन सनू के पास चलते हुए आता है और उससे कहता है, क्लैन लीडर, यहाँ पे जो नेचुरल फॉर्मेशन को बनाने के लिए छोटे मोटे आइटम को इस्तेमाल किया गया था, मैंने उन सभी को ढूंढ के उन सभी को डिस्ट्रॉय कर दिया है। बस वहाँ पे एक बड़ा सा पत्थर बचा हुआ है, अगर आप उसे तोड़ देते हैं तो ये फॉर्मेशन पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। ये सुनकर सनवू कहता है, ठीक है, उस पत्थर को मेरे ऊपर छोड़ दो, लेकिन वैसे तुमने काफी ज्यादा अच्छा काम किया। जुगेगन कहता है, आपकी इस तारीफ के लिए शुक्रिया क्लैन लीडर। फिर सनवू उस पत्थर के पास जाता है और अपने पंच को रेडी करते हुए उस पत्थर के ऊपर एक पंच मारता है और सनवू के बस एक ही पंच में वो पत्थर चकनाचूर हो जाता है। और वो पत्थर जैसे ही टूटता है तो हमें दिखाया जाता है आगे जाने का रास्ता खुल गया होता है, लेकिन उस रास्ते के ऊपर एक बहुत ही बड़ा दरवाजा होता है, जिसे देख के सनवू कहता है, फाइनली ये अपेयर हो ही गया थर्ड ट्रायल। तभी वहाँ पे बाकी सब भी आते हैं उस दरवाजे को देखते हुए कह रहे होते हैं, सच में ये कितना ज्यादा अमेजिंग है, यहाँ पे एक फॉर्मेशन के पीछे इतना बड़ा दरवाजा हो सकता है, हमने सोचा भी नहीं था। तभी जुगेगन दरवाजे के ऊपर कुछ लिखा हुआ दिखता है, जिसे देख के कहता है, एक मिनट रुको, दरवाजे के ऊपर कुछ लिखा हुआ है। तभी हमें उस दरवाजे के ऊपर दिखाया जाता है जिसके ऊपर लिखा हुआ होता है, कोई एक ही इंसान इसके अंदर एंटर कर सकता है और सिर्फ वही इंसान अंदर एंटर कर सकता है जिसके अंदर काफी ज्यादा हिम्मत हो और मरने का कोई भी डर ना हो। और ये है third trial, the final trial. ये सब पढ़ने के बाद रिन कहती है, इसके अंदर मैं जाऊंगी और इस ट्रायल को मैं कंप्लीट करूंगी, क्योंकि यहाँ पे मैं ही एक लौती हूँ जो इस गुफा के अंदर एंटर करने के बाद किसी की भी कोई भी मदद नहीं किया और ना किसी ट्रायल को पास किया।
और मैं नहीं चाहती कि सभी लोग मुझे यूजलेस समझे और किसी काम का ना समझे, इसलिए मैं इस ट्रायल के अंदर जाना चाहती हूँ और इस ट्रायल को कंप्लीट करना चाहती हूँ। ये सुनकर सनवू कहता है, आखिरकार तुम क्या बकवास कर रही हो, तुम सभी को यहाँ पे मैं लेके आया हूँ और तुम सभी की सेफ्टी की ज़िम्मेदारी मेरी है, इसलिए मैं तुम्हें अकेले इसके अंदर नहीं जाने दूँगा, बल्कि तुम्हारी जगह इसके अंदर मैं जाऊँगा और इस ट्रायल को कंप्लीट करूँगा। ये सुनकर रिन हैरान हो जाती है। फिर वो सनवू से कहती है, आप ऐसा नहीं कर सकते हैं, इस ट्रायल के अंदर मैं जाना चाहती हूँ और इसे कंप्लीट मैं करना चाहती हूँ। सनवू कहता है, अगर ऐसा है तो क्या तुम मुझसे ज्यादा स्ट्रांग हो, अगर स्ट्रांग हो तो तुम जा सकती हो। ये सुनकर रिन खामोश हो जाती है और अपनी जगह पे खड़ी हो जाती है। ये देख के सनवू कहता है, मुझे मेरा जवाब मिल गया, अब मैं अंदर जाता हूँ। यही कहकर सनवू जाने लगता है, लेकिन रिन फिर उससे पीछे से कहती है, एक मिनट रुको। जिसे सुनकर सनवू इरिटेट होते हुए कहता है, अब क्या हुआ तुम्हें। तभी रिन सनू के पास आती है और एक ऑक्स को देते हुए कहती है, इसके अंदर काफी हाई लेवल के पैरालाइज करने वाला पॉइजन है, अगर तुम्हारा किसी खतरनाक दुश्मन से सामना होता है जिसे तुम्हें लगता है कि तुम उसे नहीं हरा सकते हो, तो तुम इस पॉइजन का यूज करके उसे पैरालाइज कर सकते हो और अपनी जान को बचा सकते हो, और साथ ही साथ ये एक हिडन वेपन जैसा भी काम करेगा। और अगर तुम्हें कोई मेजर इंजरी हो जाती है तो तुम इस पॉइजन की मदद से उस जगह को पैरालाइज कर सकते हो और अपने दर्द को कम कर सकते हो। ये सुनकर सनवू उस वेपन को ले लेता है और उस वेपन को देखते हुए सोचता है, ये वेपन कोई आम सा वेपन नहीं है, बल्कि ये एक हिडन वेपन है रीन के क्लैन का। इस वेपन को सिर्फ लाइफ एंड डेथ के सिचुएशन में ही इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है और ये वेपन काफी ज्यादा प्रीसियस होता है और साथ ही साथ ये काफी ज्यादा सीक्रेट भी होता है। इसकी वजह से इस वेपन को कभी भी दूसरे को नहीं दिया जाता है और अगर किसी ने इस वेपन को दूसरों को दिया, भले ही वो कोई भी हो, चाहे उस क्लैन का लीडर ही क्यों ना हो, उसको काफी ज्यादा भारी पनिशमेंट दी जाती है इस चीज के लिए। मुझे कभी भी नहीं लगा था कि रिन मुझे इस तरह की कोई चीज देगी। यही सोचकर सनवू रिन को थैंक यू बोलता है और दरवाजे की तरफ मुड़ जाता है और अंदर की तरफ जाने लगता है। और इसी के साथ आज का हमारा ये एपिसोड यही खत्म होता है, लेकिन कोई भी अभी जाना मत, क्योंकि अगला एपिसोड काफी ज्यादा खतरनाक होने वाला है। और अगले एपिसोड के कुछ सीन मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ, जिससे आपको अंदाजा हो जाए कि अगला एपिसोड कितना ज्यादा जबरदस्त होने वाला है। इसलिए वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा, नहीं हो फिर लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले एपिसोड में, बाय।